हेलो मित्रों, ब्रदर्स एंड सिस्टर, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल dilli maths में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज चर्चा का बिंदु की UPTGT-PGT/LT ग्रेड की बहुत बड़ी खुशखबरी दो हैं और lt grade TGT-PGT में कोविड के कारण एज रिलैक्सेशन यानी कि आयु में छूट मिलने की पूरी संभावना है। और दूसरी खबर है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट का आदेश, प्रयागराज लखनऊ आन, का आंदोलन बहुत तेज होने की संभावना है। यूपी टेट परीक्षा जो हुई थी 25 फरवरी को रिजल्ट आने की पूरी उम्मीद है। मित्रों, वीडियो पूरा अंत तक देखिए, तभी पूरा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा स्टेप बाय स्टेप। और अगर आप सभी प्रतियोगी छात्र छात्राएं इस चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर कर लीजिए, लाइक भी कीजिए और सभी भाई बहनों को शेयर कीजिए जिस सभी सभी भाई बहनों को सूचना मिल सके, कोई छूट ना जाए। ये आप लोगों की जिम्मेवारी बनती है। आगे हम चर्चा का बिंदु करेंगे कि आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। हम चर्चा करेंगे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले पर हाई कोर्ट की टिप्पणी, कहा आदेश पालन क्यों नहीं हुआ, बेसिक शिक्षा सचिव दे जवाब। आगे है इसी के इसी के मैटर में है कि प्रयागराज इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की को नियुक्त न देने के मामले में सचिव बेसिक शिक्षा से जवाब तलब किया है। कोर्ट ने कहा कि जब मामले में हाई कोर्ट ने आदेश पारित कर दिया तो उसका पालन क्यों नहीं किया गया। यह आदेश न्यायमूर्ति रोहित रंजन अग्रवाल ने पुष्पेंद्र सिंह की अवमानना की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। आगे है कि मामले में हाई कोर्ट के एक आदेश के तहत याची को सहायक शिक्षक भर्ती का परीक्षा परिणाम में एक अंक जोड़ने का आदेश दिया गया था। परीक्षा परिणाम में एक अंक जुड़ने से याची चयनित सूचित में शामिल हो गया, लेकिन आज तक उसे नियुक्त पत्र नहीं दिया गया, जिस पर याची ने हाई कोर्ट में अवमानना याचिका दाखिल की है। कोर्ट ने मामले में सचिव को तीन सप्ताह में जवाब दाखिल करने को कहा है। आगे सबसे महत्वपूर्ण न्यूज यह है कि जो ओवर एज हुए हैं कोरोना काल में भर्ती न आने के कारण या जो परीक्षा नहीं दे पाए थे कोरोना काल में, तो आगे है कि प्रतियोगी शिक्षकों ने भर्ती संस्थाओं और बेरोजगारी के खिलाफ मोर्चा खो, खोल चुके छात्र भर्ती परीक्षाओं में दो अतिरिक्त अवसर देने की मांग पर अड़े हुए हैं, जिसको लेकर के प्रयागराज और लखनऊ में बहुत तेजी से आंदोलन होने जा रहा है। प्रतियोगी छात्रों का कहना कि कोविड नाइन्टीन के कारण या कोविड के कारण जो छात्र परीक्षा में शामिल नहीं हो सके और जो ओवर एज हो गए हैं, मतलब जिनकी एज निकलने वाली या निकल चुकी है, उन्हें हर हाल में दो अतिरिक्त अवसर मिलने चाहिए, मतलब दो ज्यादा मौका मिलने चाहिए। इस मसले पर छात्र जल्द ही प्रयागराज में बड़ा आंदोलन करने की तैयारी में है। वहीं लखनऊ में जारी आंदोलन में भी यहां से बड़ी संख्या में के छात्र शामिल हो रहे हैं।
इसका मतलब है कि जो lt ग्रेड में 40 वर्ष की एज लिमिट है, एज लिमिट 40 वर्ष है, तो या जो भी बाउंडेशन है, क्योंकि कोविड के कारण भर्ती ना आने के कारण जो ओवर एज हो गए हैं तो निश्चित रूप से उनको दो वर्ष की छूट मिलती है और मिलनी चाहिए। तो वे सभी प्रतियोगी शिक्षक बयालीस वर्ष बयालीस वर्ष के अंतर्गत आएंगे तो एग्जाम देने का फायदा उठा पाएंगे। तो बहुत सारे प्रतियोगी शिक्षकों का कल्याण इससे हो जाएगा, भला हो जाएगा, हमारे प्रतियोगी छात्र छात्राओं में खुशी की लहर आ जाएगी। यह सबसे बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है अगर दो वर्ष बढ़ा दिया जाता है या दो चांस दे दिए जाते हैं, चाहे वह TGT-PGT का ही क्यों ना हो जाने, क्योंकि वह अगर 60 वर्ष भी पूरे कर लिए TGT-PGT में तो उनको सुनहरा मौका मिल सकता है, यानी कि बासठ वर्ष तक। वहीं पर प्रतियोगी शिक्षक प्रयागराज और लखनऊ में आंदोलन की पूरी तैयारी करने तैयारी से लामबंद है, पूरी प्लानिंग बन बना रखी है। तो यहाँ से आप सभी देख सकते हैं, यह मांग सभी एज बढ़ाने की बहुत ही जायज मांग है प्रतियोगी शिक्षकों की, प्रतियोगी छात्र छात्राओं की, और ये है तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर कुछ आयु में रिलैक्सेशन मिल जाएगा तो अच्छा रहेगा। और आगे चर्चा करेंगे और चुनाव के बाद सभी भर्तियों यानी कि प्राथमिक शिक्षा भर्ती की भी उम्मीद है आने की, और TGT-PGT भी आएगी, और lt grade का जो अर्हता विवाद है अगर वो जल्दी सॉल्व हुआ तो उसकी भी वैकेंसी आने वाली है। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। और यूपी टेट का जो एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट भी 25 फरवरी के लगभग आ सकता है। तो मित्रों ये ध्यान रखिएगा कि आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सब चीज़ अच्छा ही होगा। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।